दोस्तों कभी-कभी एक प्लेयर भी मास्टरपीस बन जाता है और लास्ट मैच में जो मास्टरपीस बने हैं मोहम्मद शमी, कमाल की दोस्तों विनिंग्स कराई हैं। अब आप सोच रहे होंगे दोस्तों मोहम्मद शमी तो यार 2 3 4 मेंबर्स में सबके पास था, लेकिन कैसे मास्टरपीस बन गया, कैसे आपकी विनिंग करा दी जब सबके पास था। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यार सबके पास था बट अपना वाइस कैप्टन था, इस वजह से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट मिले हैं मोहम्मद शमी को अपनी टीम के। आपने टेलीग्राम पे देख लिया होगा, बहुत ही बढ़िया विनिंग्स कराई है मोहम्मद शमी ने। 70%, 100% तो नहीं, 70% कॉन्टेस्ट विन हुए हैं मोहम्मद शमी की वजह से। केएल राहुल सभी के कैप्टन थे, केएल राहुल फेल रहे हैं, हमारे भी फेल रहे हैं, सबके फेल रहे हैं। 2 3 4 मेंबर्स में सब में केएल राहुल 90% से ज़्यादा टीम में कैप्टन थे, तो केएल राहुल से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा। फर्क पड़ा है वाइस कैप्टन से, क्योंकि लोगों के वाइस कैप्टन राशिद खान थे और डिफरेंट प्लेयर्स थे। कमाल की विनिंग्स रही है लास्ट मैच में। उम्मीद करते हैं दोस्तों जो आज मैच खेला जा रहा है इस मैच के अंदर में भी हम कमाल की विनिंग्स करने वाले हैं। और आज जो मैच है दोस्तों हैदराबाद वर्सेस राजस्थान, ये पहली बार ये इस आईपीएल में पहला मैच इनका होगा। और क्या टीम इनकी रहने वाली है, क्या पॉसिबल 11 रहने वाली है और क्या हम आज टीम बना सकते हैं, कौन से ग्रैंड लीग के प्लेयर्स हैं जो आज काम करके दे सकते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। साथ ही में दोस्तों मैं आपको बता दूं जो MPL के अंदर में जीआईजीएल चल रही है, जहां आप 2000 करोड़ रुपए तक की विनिंग कर सकते हैं। और फैंटेसी के अंदर में दोस्तों आपको मैं बता दूं फैंटेसी स्पोर्ट्स में आप 150 करोड़ रुपए की विनिंग्स कर सकते हैं दोस्तों। और काफ़ी बढ़िया ज़बरदस्त ऑफर चल रहा है MPL के अंदर में। और एक सबसे बढ़िया चीज़ तो मुझे जो लगती है दोस्तों, फैंटेसी प्रो जो इनका एक नया फीचर है, कमाल का फीचर है, क्योंकि इस फीचर के थ्रू आप ट्रेड कर सकते हैं स्टॉक मार्केट की तरह। यहाँ पे आप अपनी टीम ट्रेड कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं, बाय कर सकते हैं। सेल करेंगे आप अपनी टीम, अगर कोई बिड लगा रहा है आपकी टीम पे तो वो आप पैसे कमा सकते हैं। और साथ ही साथ में दोस्तों आप टीम खरीद करके भी अपनी टीम को टॉप करा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया ऑफर चल रहा है। MPL को डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से डाउनलोड करिए और डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और याद रखना दोस्तों Signup Code यूज़ कर लेना, रेफरल कोड नहीं, आपको Signup Code यूज़ करना जो स्क्रीन पर नजर आ रहा है। Signup Code यूज़ करने का बेनिफिट पचास रुपये आपको कैशबैक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों अब मैच प्रेडिक्शन के बारे में बात कर लेते हैं।
Preview.
दोस्तों यार प्लेयर स्टैट्स के बारे में बात करेंगे, बट उसके पहले अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से आइए टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए। और टेलीग्राम चैनल आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा है, 16.8 के हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, इसी टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। और डाउनलोड लिंक भी दोस्तों, सॉरी ज्वाइन लिंक लिंक जो है वो भी डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहाँ से भी आप आकर के हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही मैं बता दूं दोस्तों एक और चैनल है हमारा Cric Brain, आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है, 12.2 के सब्सक्राइबर्स हैं, यहाँ पे भी आपको final team Aditi ma'am provide करती हैं, तो इस टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हो। दोनों की लिंक जो है दोस्तों डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जल्दी से आइए ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम दोस्तों आपको यहीं पे मिलने वाली है, राइट। अब हम यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं मैच प्रेडिक्शंस के बारे में। तो यहाँ अगर दोस्तों हम बात करें तो आ, ये मैच जो है साढ़े सात बजे है और इसके लिए आपको पता ही है कि पाँच बजे लाइव आते हैं और India की ऑलमोस्ट आप नंबर वन लाइव कह सकते हैं क्योंकि सब्सक्राइबर्स के बेसिस पर सबसे ज़्यादा एक्टिव लाइव फैंटेसीग्राम की है, जहाँ सबसे ज़्यादा व्यूज़ आते हैं। सब्सक्राइबर्स हमारे हंड्रेड के के ऊपर है, कम सब्सक्राइबर्स हैं, बाकी के कंपैरिजन में बहुत अच्छे व्यूज़ आते हैं। आप सबका सपोर्ट मिल रहा है, India की आप टॉप मोस्ट फैंटेसी लाइव कह सकते हैं इसको, राइट। तो वो लाइव जरूर ज्वाइन करना, जो जो प्रेडिक्शंस दे रहे हैं वो ऑलमोस्ट वर्क करते हैं। और यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों पिच रिपोर्ट के बारे में, तो वेन्यू तो यार महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम में मैच खेला जाएगा पुणे में। और जो ये पिच रहती है दोस्तों, यहाँ पे अगर मैं पिच की बात करूँ तो बैटिंग फ्रेंडली अभी तक यहाँ पे जो पिच देखने को ज़्यादातर हमें यहाँ पे देखने को मिली है, राइट। तो आप समझ के चलिएगा कि बैट्समैन इस पिच पे यहाँ पे बढ़िया कर सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों अगर मैं बात करूँ स्पिनर्स के लिए भी ये पिच, पिच जो है असिस्ट करती है, तो आप अपनी टीम में स्पिनर्स भी थोड़े से बढ़ा करके चल सकते हैं। और यहाँ स्कोरिंग पैटर्न देख लेते हैं। देखो स्कोरिंग पैटर्न बिलो 150 10 टाइम्स गया है, यानी कि 150 के नीचे 10 बार है, और 150 से एक सौ उनहत्तर के बीच में 14 बार है, और 170 से एक सौ नवासी के बीच में 10 बार है, और 190 के अबव 4 टाइम्स है, राइट। तो यहाँ जो चांसेस बनते हैं मेरे अकॉर्डिंग 150 से 190 के बीच बन सकते हैं, और ज़्यादा ज़्यादा बोलूँ तो 160 से 180 के बीच, 160 से 180 बीच मुझे जाता हुआ स्कोर इस पिच पे दिख रहा है, इतना स्कोर इस पे जा सकता है। और याद रखिए थोड़ी सी आजकल जो ऑफिशियल, अगर आप लोगों ने देखा हो दोस्तों, ऑफिशियल जो पिच रिपोर्ट आई है पिछले 2-3 मैचेस में वो गलत आई है। जो अपन वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं ऑलमोस्ट वो भी ठीक है यार, क्योंकि मैं वीडियो के अकॉर्डिंग आप मेरे तीनों वीडियो उठा करके देखिए, मैंने हर मैच के अंदर में जो पिच रिपोर्ट और जो स्पिनर्स बताए हैं पिच के अकॉर्डिंग, जिस जिस पिच पे स्पिनर चले तो वहाँ वो हमारे सही रहे हैं। लेकिन जब पिच रिपोर्ट 10 मिनट पहले जो ऑफिशियली आ रही है वो एकदम गलत आ रही है। वहां वो कह रहे हैं कि रन नहीं पड़ेंगे, पता चलता है 200 रन पड़ जाते हैं। वहां वो कह रहे हैं कि पेसर्स चलेंगे इस पिच पे, पता चला स्पिनर्स चल जाते हैं। क्योंकि अपन जो वीडियो में पिच रिपोर्ट बता रहे हैं वो बहुत सही बता रहे हैं, और जो ऑफिशियली पिच रिपोर्ट आ रही है मैं थोड़ा सा समझ नहीं पा रहा हूँ कि ऑफिशियली पिच रिपोर्ट इतनी गलत कैसे हो रही है, रीड गलत कर रहे हैं, क्या गलत कर रहे हैं वो लोग, क्योंकि उस वजह से थोड़ा बार प्रेडिक्शंस पे थोड़ा सा फर्क पड़ता है। बट डोंट वरी, मेरा ये कहना है कि अभी जब तक पिच रिपोर्ट इस तरीके से आ रही है और पिच अलग तरीके से बिहेव कर रही है, तो अभी पिच पे कम बिलीव, अच्छे प्लेयर्स पे थोड़ा सा ज़्यादा ट्रस्ट दिखाइए यहाँ पे, राइट। अब यहाँ पे बात करें दोस्तों लाइव मैच आठ खेले गए इस वेन्यू पे, जिसमें कि अगर हम बात करें 63 विकेट्स जो है पेसर्स ने लिए हैं और स्पिनर्स ने 37 लिए हैं। तो स्पिनर्स ने भी कम नहीं लिए हैं, काफ़ी बढ़िया लिए हैं, क्योंकि स्पिनर्स हर टीम में एक या दो ही होता है और पेसर्स तो यार तीन चार होते हैं। तो उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो स्पिनर्स के विकेट्स काफ़ी बढ़िया हैं, 37। स्पिनर्स अच्छा कर सकते हैं इस पिच पे पेसर्स के साथ साथ, राइट। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों पॉसिबल 11 की। तो हैदराबाद की साइड से दोस्तों पॉसिबल 11 आपको स्क्रीन पे नजर आ रही है।
और यहाँ पे अगर दोस्तों हम बात करें, केन विलियमसन इंपॉर्टेंट है, मार्करम इंपॉर्टेंट है, राहुल त्रिपाठी इंपॉर्टेंट है, वॉशिंगटन सुंदर, भुवनेश्वर कुमार, नटराजन, ये प्लेयर्स जो इंपॉर्टेंट है उस पर मैंने ब्लू टिक कर दिया है। और बाकी तो यार मैं आपको भी स्टैट्स बताऊंगा, वहाँ ज़्यादा डिस्कस करूंगा। और अगर हम राजस्थान की साइड से बात करें दोस्तों, दोनों टीम में ऑलमोस्ट प्लेयर अवेलेबल हैं, है ना, और एक प्लेयर अवेलेबल नहीं है, उसके बारे में आपको अभी बता दूंगा। और यहाँ पे अगर हम बात करें राजस्थान की साइड से, तो राजस्थान की साइड से यार आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, ये पॉसिबल इलेवन रहेगी, बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग है। बाकी अब प्लेयर स्टैट्स के बारे में और थोड़ा सा डीप डिस्कशन कर लेते हैं कि यार क्या चांसेस हैं आज के मैच के बारे में। देखो अभिषेक शर्मा के बारे में बात करूं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में ट्राई करने वाला नहीं है क्योंकि ज़्यादातर ये परफॉर्मेंस इसकी अच्छी आई नहीं है। अभिषेक शर्मा की इतना कॉन्फिडेंट प्लेयर नहीं है, अभी बनने में टाइम लग रहा है, प्लेयर बनता है धीमे धीमे करके, लेकिन अभी इतना स्ट्रॉन्ग प्लेयर ये नहीं है। केन विलियमसन का करियर बहुत कमाल का रहा, आईपीएल का 40 का एवरेज है, सिर्फ 63 मैचेस में अठारह सौ पचासी रन बनाए हुए हैं। मार्करम ने भी उनतीस का एवरेज है, छः मैच में 146 रन है। इस आईपीएल में थोड़ा बहुत ठीक कर सकते हैं, अभी पिछले छः महीने से इनका टाइम बहुत ज़्यादा ख़राब चल रहा है और मुझे लगता है कि ये कमबैक करेंगे इस आईपीएल के अंदर में, तो इस प्लेयर को लेके चल सकते हैं। राहुल त्रिपाठी अच्छा करता है, 26 का एवरेज है, इससे भी लेकर के चल सकते हैं आप। निकोलस पूरन का बैटिंग ऑर्डर थोड़ा सा पीछे हो रहा है, चेजिंग में आप मत लेना, पहली बैटिंग आए तो ले लेना, राइट, पहली बैटिंग में ले लेना, चेजिंग में मत लेना, क्योंकि बैटिंग जो है काफ़ी ज़्यादा पीछे हो रही है और केन विलियमसन चेजिंग मास्टर हैं, काफ़ी अच्छी चेज कर लेंगे, तो मुझे लगता नहीं कि निकोलस पूरन तक इतनी खास बैटिंग आ पाएगी। अब्दुल समद कम ट्राई करना है। वॉशिंगटन सुंदर जो है दोस्तों, इसको ट्राई करके चल सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस करके दे सकता है, चूंकि स्पिन को भी सपोर्ट है, तो वॉशिंगटन सुंदर हो सकता है पहले मैच में अच्छे विकेट ले जाए। शीपर्ड के बारे में बात करें, आ, कर सकते हो लेकिन पहली बॉलिंग में, बाद की बॉलिंग में नहीं, राइट। भुवनेश्वर कुमार पहली बॉलिंग में रखना, बाद की बॉलिंग में मत रखना। और उमरान मलिक अभी तो नहीं, नटराजन जरूर रखना, अच्छे विकेट निकाल के दे सकता है इस आईपीएल के अंदर में। प्रियाम गर्ग ट्राई करने वाला नहीं है, यानसन को शायद मौका मिलेगा नहीं। सीन एबोट अवेलेबल नहीं है, पहला मैच नहीं खेलेंगे, ये इस प्लेयर की मैं बात कर रहा था, ये अवेलेबल नहीं है, बाकी सब अवेलेबल हैं। श्रेयस गोपाल शायद आ, मौका नहीं मिलने वाला है, है ना। और यहाँ पे अगर हम बात करें दोस्तों राजस्थान की साइड से, जॉस बटलर ट्राई करना है, यशस्वी जायसवाल को ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में अभी फिलहाल में नहीं, फिलहाल में अभी जॉस बटलर रहना चाहिए, कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहने वाला है, थर्टी फाइव का एवरेज है, कमाल की परफॉर्मेंस करके देते हैं, रन भी काफ़ी बढ़िया है सिक्सटी फाइव मैचेस में, है ना, और थर्टी फाइव का एवरेज काफ़ी बढ़िया एवरेज माना जाता है। देवदत्त पडिक्कल भी बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहे हैं, देखिए सिर्फ उनतीस मैच में ही आठ सौ चौरासी रन बनाए, ये प्लेयर लेके चलना है आपको, संजू सैमसन लेके चलना है। तो यहाँ से आपके लिए तीन confirm player Jos Buttler, Devdutt Padikkal, Sanju Samson, ये स्मॉल लीग में लेके चलना है। ग्रैंड लीग में आप यशस्वी जायसवाल को भी ट्राई कर सकते हैं। सिमरन हेटमायर तब काम आएगा जब टॉप ऑर्डर फेल होगा, जैसे कि क्लास मैच में टॉप ऑर्डर फेल हुआ तो पीछे के बल्लेबाजों ने अच्छा किया, तो सिमरन हेटमायर तब काम आ सकता है, है ना। अभी सिमरन हेटमायर के चांसेस कम है। बाकी यहाँ से ट्राई करने वाला कुल्टर नाइल और नीसम में से जो खेले एक को ट्राई कर सकते हो। स्पेशली नीसम के पास चांस कम होता, कुल्टर नाइल के पास चांस अच्छा होता, कुल्टर नाइल के साथ जा सकते हो। अश्विन की बात करूं, इसको तो ट्राई करना ही है क्योंकि स्पिन ट्रैक है, विकेट ले जाएंगे अश्विन तो चांसेस बनते हैं। युजवेंद्र चहल और अच्छे करते हैं। इवन आप देखिए अश्विन ने तो 167 मैचेस खेले हैं, 145 विकेट्स हैं, काफ़ी कम विकेट्स हैं यार अश्विन के अकॉर्डिंग ये। लेकिन युजवेंद्र चहल अश्विन की बराबरी कर रहे हैं सिर्फ 114 मैचेस में। बस फर्क ये है कि बॉलिंग अच्छी अश्विन करते हैं, पिटाई बहुत कम होती है। युजवेंद्र चहल विकेट टेकिंग बॉलिंग करते हैं, चौके छक्के बहुत खाते हैं, बट विकेट ज़्यादा निकाल के देते हैं, इसलिए युजवेंद्र चहल विकेट के मामले में आगे निकल गए हैं। और हमें फैंटेसी में क्या चाहिए, बॉलिंग वाला प्लेयर ज़्यादा चाहिए, राइट। तो यहाँ पे युजवेंद्र चहल काफ़ी आगे निकल गए, युजवेंद्र चहल लेके चल सकते हो। ट्रेंट बोल्ट लेके चलना है, ठीक है। बाकी यार यहाँ से ट्राई करने वाले प्लेयर नहीं है। अगर वांडर डसन को मौका देती इसको मैं ज़रूर रखूंगा, अगर मौका नहीं मिलेगा तो नहीं रख रहा हूँ, मौका मिलेगा तो पक्का रखूंगा। बहुत कमाल कर रहा है यार प्लेयर, बहुत सारे मैचेस विन करवाता है ये, राइट। और बाकी कोई यहाँ से ट्राई करने वाला प्लेयर नहीं है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों MPL टीम के बारे में।
Preview.
चलिए दोस्तों टीम देख लेते हैं। मैं ड्रीम इलेवन टीम की बताऊंगा आपको, लेकिन पहले हम जो है MPL की टीम देख लेते हैं, क्या टीम रहने वाली है। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूं यार, आपको दिख रहा होगा MPL पे कि यार थर्टी वन रुपीज़ में जो है आपको पैंसठ लाख रुपए की लीग चल रही है, टेन लाख रुपीज़ मिल रहे हैं और काफ़ी लो कंपटीशन देखने को मिलता है, है ना। तो विनिंग्स काफ़ी बढ़िया हो सकती हैं और काफ़ी ज़्यादा टीम्स भी आप यहाँ पे लगा सकते हो। और एक बात है कि ड्रीम इलेवन की तरह सेम पॉइंट सिस्टम है, तो काफ़ी ज़्यादा आपके चांसेस होते हैं यहाँ पे विन करने के, राइट। चलिए टीम के बारे में बात कर लेते हैं, क्या हमारी टीम रहने वाली है। तो टीम के बारे में अगर हम दोस्तों बात करें तो जॉस बटलर, संजू सैमसन, इन दो प्लेयर्स को लेके चलूँगा विकेट कीपिंग सेक्शन से। निकोलस पूरन अभी फ़िलहाल मैं तो नहीं ले रहा हूँ, फाइ-, शायद फाइनल टीम में ले सकता हूँ। पहली बैटिंग आएगी तो निकोलस पूरन रख के चलूँगा, बाद की बैटिंग में निकोलस पूरन मेरे पास नहीं रहेंगे, राइट, पहली में रहेंगे क्योंकि पहली में बैटिंग आ जाएगी, नेक्स्ट में बैटिंग आने के चांसेस कम इसलिए लग रहे हैं, बैटिंग ऑर्डर पीछे है तो केन विलियमसन चेजिंग काफ़ी अच्छे करते हैं। और आप देख रहे हैं चारों मैच में कितनी ईजिली चेज हो गया, टीम जीत रही होती है पहली बैटिंग वाली, लेकिन लास्ट के सोलह से बीस ओवर में गेम बदल जाता है, हर बार यही हो रहा है। तो इस बात का ध्यान रखिए, तो वहाँ निकोलस पूरन अच्छा कर सकते हैं। तो जॉस बटलर, संजू सैमसन फिलहाल में, है ना। यहाँ से केन विलियमसन, पार्टिकल, राहुल त्रिपाठी रहेंगे। याद रखना कुछ प्लेयर इग्नोर, जैसे सिमरन हैटमेयर हुआ, निकोलस पूरन हुआ, इनको भी ट्राई करना है ग्रैंड लीग में, बट स्मॉल लीग में फिलहाल में मैं नहीं ट्राई कर रहा हूँ। अगर वांडरडसन को मौका मिल गया तो ये तो भैया भरोसेमंद प्लेयर है यार, इस पर तो जरूर जाना है, अभी फिलहाल में नहीं। यशस्वी जायसवाल भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वांडरडसन भी ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, राइट। यहाँ पे बात करें दोस्तों, मार्करम मेरे पास रहेंगे, है ना, वॉशिंगटन सुंदर मेरे पास रहेंगे। वॉशिंगटन सुंदर इसलिए बैटिंग बॉलिंग दोनों मिल सकती है, मार्करम भी इसलिए बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं।
युजवेंद्र चहल रहेंगे, ट्रेंट बोल्ट रहेंगे, रविचंद्रन अश्विन रहेंगे और नटराजन रहेंगे, चार रहने वाले हैं। क्रेडिट की वजह से फिलहाल मैं भुवनेश्वर कुमार को मैंने नहीं लिया है, क्रेडिट की प्रॉब्लम नहीं बने तो भुवनेश्वर कुमार को भी आप लेकर के चल सकते हो। यहाँ पे अब भुवनेश्वर की जगह मैंने नटराजन लिया है, राइट। क्रेडिट की प्रॉब्लम बच रही क्योंकि मैं मार्करम को छोड़ नहीं सकता हूँ, उसको भी मुझे रखना है और यहाँ से भी कोई बड़ा प्लेयर छोड़ नहीं सकता हूँ। पार्टिकल को रिस्क लेकर के आप जो हैं यशस्वी जायसवाल ले सकते हैं, पार्टिकल पे अगर आप रिस्क ले पा रहे हैं। लेकिन पार्टिकल का प्लस पॉइंट ये है कि ओपन करेगा, यशस्वी को शायद ये लोग वन डाउन पर उतारेंगे तो वहाँ एक रिस्क हो सकती है। इस वजह से मैं जो हूँ पार्टिकल के साथ जा रहा हूँ। ओवरऑल टीम की बात करें दोस्तों, स्क्रीन पर आपको ओवरऑल टीम नज़र आ रही है, तो ये हमारी ओवरऑल टीम रहेगी जहाँ कैप्टन आपको जॉस बटलर को करके चलना है, वाइस कैप्टन विलियमसन है। विलियमसन थोड़े सेफेस्ट हैं, मैं इतना तो नहीं बोलूँगा कि जैसे राहुल का बोला था कि बीस की बीस टीम में ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने ये बात क्लियर बोली थी वीडियो में, आपको भी याद होगा कि राहुल अगर एक मैच में नहीं चलेगा तो अगले मैच में चल के देगा, तो इस बात को याद रखना, जो लोग बीस में कर रहे हो तो अगले मैच में भी करना। तो ऐसा ही विलियमसन का बोलूँगा, करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन याद रखना अगले मैच में भी फिर करना पड़ेगा। यहाँ पे वाइस कैप्टन ही बनाऊंगा और कैप्टन की चॉइस जॉस बटलर रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग की टीम के बारे में बात करेंगे, बट उसके पहले दोस्तों ड्रीम इलेवन टीम की और हम बात कर लेते हैं कि क्या हमारी ड्रीम इलेवन की टीम रहने वाली है, राइट। तो ड्रीम इलेवन टीम की बात करें दोस्तों तो यहाँ जो मैंने टीम बनाई है वही सेम प्लेयर्स लेकर के रखे हैं, राइट। तो ओवरऑल टीम देखो यार, ये टीम है ग्रैंड हमारी ड्रीम इलेवन की। यहाँ पे जॉस बटलर कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन केन विलियमसन को किया है। ग्रैंड लीग में आज क्या कर सकते हैं हम, चूँकि ये जो है बैटिंग ट्रैक है तो बैटिंग ट्रैक के अकॉर्डिंग जॉस बटलर अच्छा कर सकते हैं, विलियमसन अच्छा कर सकते हैं, दो कैप्टन वाइस कैप्टन हो जाते हैं, संजू सैमसन अच्छा कर सकते हैं और यहाँ पे युजवेंद्र चहल अच्छा कर सकते हैं, ट्रेंट बोल्ट अच्छा कर सकते हैं। ये प्लेयर आप कैप्टन वाइस कैप्टन करके चल सकते हैं। जैसे कल हमें समी ने विन कराया, आज हो सकता है कि ट्रेंट बोल्ट भी ऐसे विकेट निकाल के दे दे। एक पेसर हर मैच के अंदर में दो तीन अच्छे विकेट निकाल रहा है, तो यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट अच्छा कर सकते हैं। मेरे according Trent Boult wicket taking वाला बॉलर है। भुवनेश्वर कुमार बहुत अच्छे बॉलर हैं, बट पिछले दो साल से वो विकेट्स कम ले रहे हैं। इकोनॉमी तो उनकी आज भी बेस्ट है इस एज में भी, लेकिन आ, इस एज नहीं बोलूँगा, करियर लंबा हो गया क्योंकि बॉलर का करियर इतना लंबा हो नहीं पाता। भुवनेश्वर कुमार ने भी काफ़ी अच्छा करियर किया है, अपना लंबा करियर कर लिया इंजरी के बाद भी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ट्रेंट बोल्ट काफ़ी बढ़िया विकेट्स निकाल के आपको दे सकते हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ जो मैंने नहीं किया वो भी अभी ट्राई करना, जैसे निकोलस पूरन आपको यहाँ से लेना है विकेट कीपिंग सेक्शन से, राइट। पहली बैटिंग आए तो ग्रैंड लीग में तो आप कुछ जगह निकोलस पूरन लेके चलना। और यहाँ पे हमने यशस्वी जायसवाल नहीं लिया है बैटिंग सेक्शन में, तो यशस्वी जायसवाल लेकर के चलना आप बैटिंग सेक्शन से डिफरेंट में। और बाकी यार लाइव जो हम करने वाले हैं शाम को पाँच बजे, वहाँ आपको पता है कि बीस की बीस टीम मैं ग्रैंड लीग के दिखा देता हूँ, जैसे लास्ट मैच में मैंने दिखाई थी, है ना। तो इस मैच के अंदर में भी पूरा पैसा वापस आ गया। रैंक तो अच्छी नहीं लगी क्योंकि राहुल को ही ज़्यादा कैप्टन किया था, बट ये है कि नेक्स्ट मैच में राहुल को लगातार ट्राई करूंगा, पक्का ग्रैंड लीग आ जाएगी। और ऐसे ही यहाँ पे यहाँ पे लेकिन एक प्लेयर नहीं, आप तीन चार प्लेयर को एक साथ ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर, उनमें से कोई परफॉर्मेंस करके आपको बढ़िया दे सकता है। फाइनल टीम यार आप सभी को ना टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। और स्क्रीन पे भी दोस्तों आपको नज़र आ रहा है, मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा टेलीग्राम चैनल रहा है, जल्दी से आइए, इसको आप ज्वाइन कर लीजिए, फाइनल टीम मिलेगी। और शाम को पाँच बजे दोस्तों लाइव आ रहे हैं, लाइव ज़रूर आ जाना। और मैं बताना भूल गया था कि यार कमेंट करके आप गिव अवे विन कर सकते हो। आप सबको तो पता है कि हर मैच हमारे दो विनर्स होते हैं इसी वीडियो के अंदर में, और हर बंदे को मैं पाँच सौ पाँच सौ रुपये ट्रांसफ़र कर रहा हूँ। तो आप लोग गिव अवे के विनर बन सकते हो। कॉमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and thank you so much दोस्तों, मिलते हैं शाम को पाँच बजे लाइव।